जो साइंस कहती है, जो पदार्थ बना है, पदार्थ बना है एनर्जी से, एनर्जी बनी है वाइब्रेशन से, और साइंस अभी यहीं तक पहुँची है, अदार्थ, एनर्जी, एनर्जी, वाइब्रेशन, शिव योग कहता है, जो वाइब्रेशन की जो सोर्स है, उत्पत्ती है, जो की साइंस अभी नहीं पहचान पाई, वो है consciousness, consciousness से, वाइब्रेशन की उत्पत्ती होगी, वाइब्रेशन से, एनर्जी, एनर्जी से पदार्थ बनेगा, इसलिए शिव योग कहता है, कि जड़ कुछ भी नहीं, सभी चेतन है, सभी के भीतर शिव समाया है, शिव योग कहता है, कि एक भी ऐसा संसार में कोई कन बता दो, जहां शिव व्याप्त ना हो, कनकन में वो व्याप्त है, इसलिए अगर शिव कनकन में व्याप्त है, तो समानता होने चाहिए, जाति पाती वो भी मिथ्या है, ज्ञानता ज्ञानी लोगों ने बनाई है, चुवा चुत वो भी मिथ्या है वो भी ज्ञानी लोगों ने बनाया है मन की पवित्रता और शिव से जो जुड़ना है अगर शिव से जुड़ना है तो चेत्रन के द्वारा जुड़ा जाता है The Consciousness Merge your Consciousness with the God Consciousness and you are one with the God जो परमात्मा है वहाँ non-duality आती जैसे जैसे आप नीचे पदार्थ के गुण है यहाँ पर duality है जैसे जैसे आप ऊपर उठते हैं higher dimension में there is a state of non-duality और उस चेत्रन के मूल में वो बीज रूप क्या समाया हुआ है वो है उस Consciousness का जो pure level Consciousness को purest of the pure अगर करते जाएं so that is the Sat-Chit-Anand और उसी Sat-Chit-Anand को हम कहते हैं the unconditional love और उगर उस unconditional love की feeling को तुम gross body में अगर create करना शुरू कर दो अभी consciously create करना शुरू कर दो तो बगेर तिलक लगाए बगेर गेरूवे बस्त्र पहने बगेर घंटी बजाए तुमारे अंदर अध्यात्मिक शक्तियां जागरत हो जाएंगे अध्याएंगे